नमस्ते दोस्तों, मीनू के ऑर्गेनिक वेजिटेबल गार्डन में जो कि छत पर बना हुआ है, आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं अपने छत गार्डन में बहुत ही फ्री का फर्टिलाइज़र है वो खाद जिसे मैं यूज करने जा रही हूँ। वो एक फर्टिलाइज़र भी है, फंगिसाइड भी है और साथ में पेस्टिसाइड भी है। तो इसका यूज मैं जब भी मुझे आवश्यकता होती है तो मैं अपने बगिया में करती रहती हूँ।
यह है राख। तो आप सोचेंगे कि राख कैसे एक खाद है, तो जी हाँ दोस्तों, ये राख बहुत ही बेस्ट खाद है हमारे पौधों के लिए। इस राख में बहुत ही ज़्यादा मात्रा में कैल्सियम, पोटैशियम, मैग्नीशियम, फास्फोरस और बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स, विटामिन्स जो है कि मौजूद रहते हैं। तो आप सोच रहे हैं कि कौन सी राख का यूज हम करें, तो सबसे बेस्ट राख होती है लकड़ी की राख। यदि आपको लकड़ी की राख मिल जाए तो आप उसी का यूज करिए, नहीं तो फिर आपको लकड़ी की राख नहीं मिल पा रही है तो आप कंडा, उपला या गोहरा जिसे कहते हैं, तीनों मिलाकर एक ही होता है जो कि गोबर से बनता है, तो उसका भी राख आप ले सकते हैं अपने बगिया में प्रयोग करने के लिए खाद के रूप में। तो ये देखिए दोस्तों, है लकड़ी की राख है, तो आपको दिखाई दे रही होगी, और ये थोड़ा सा सफ़ेद जैसे रहती है। और यहाँ पर देखिए ये है कंडा जो गोहरा कहते हैं उसकी राख है, तो ये थोड़ा सा काली कलर की रहती है, कंडा या उपला की जो राख होती है। तो आज मैं यूज करने जा रही हूँ इस लकड़ी की राख का खाद के रूप में अपने सारे पौधों में दूंगी। तो चलिए पहले इसे हम खाद बनाते हैं, मतलब फर्टिलाइज़र बनाते हैं इस लकड़ी की राख से। तो फर्टिलाइज़र बनाने के लिए एक तो ये राख ले लें आप, तो जो भी राख आपको मिल जाए वो ले सकते हैं। देखिए दोस्तों, मेजरमेंट करने के लिए मैं एक चम्मच ले ली हूँ। तो जितना चम्मच ये राख रहेगा उतना ही मग हम पानी डालेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः चम्मच राख हो गई। तो उतना ही मग देखिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। तो छः मग हमने पानी डाल दिया और देखिए इस तरह से राख को खूब अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे पानी में।
और देखिए तुरंत ही राख का ये फर्टिलाइज़र बन कर के तैयार हो गया है। बहुत ही पावरफुल, शक्तिशाली, आप इसे अपने पौधों में देंगे। तो चलिए इसे हम तो आ, सारे पौधों में, ज़्यादा पौधों में देना है तो हमने ऐसे बनाया है, लेकिन मान लीजिए आपको एक आध पार्ट में देना हो तब आप कैसे इसे डालेंगे। तो पहले मैं आपको बता दूँ कि अगर एक किसी एक पार्ट में आपको इस तरह से कोई पौधा लगाए हुए हैं और उसमें देना है इस राख की खाद, तो जान ले, देखिए ये एक मग पानी है दोस्तों, तो इसमें एक इसी तरह से चम्मच ले लें और उसमें उसमें राख डाल दें और अच्छी तरह से इस तरह से मिक्स कर दें। और मिक्स करने के बाद आप इसे देखिए यहाँ पर टमाटर लगा हुआ है और इसमें बहुत सारे टमाटर हैं और इसमें से हार्वेस्टिंग भी मुझे मिलती रह रही है। तो इस पाट की मिट्टी में इस राख के खाद को डालेंगे दोस्तों। तो पहले तो सबसे पहले आप इसकी पाट की मिट्टी की गुड़ाई कर लें। तो देखिए मैं कल शाम को ही सारे पाट की मिट्टी की गुड़ाई कर दी थी और आज शाम को मैं ये खाद का ये इस खाद का प्रयोग कर रही हूँ राख के। तो इस तरह से इसे टमाटर में दे देंगे। तो ये तो हो गया पार्ट, यदि आप एक पार्ट में देना चाहते हैं तो, और बगिया में यूज करना चाहते हैं तो चलिए हम देखते हैं किन किन पौधों में हम इस फर्टिलाइज़र को ऐड कर सकते हैं। ये जानना बहुत ही ज़रूरी है दोस्तों। तो यहाँ पर देखिए लहसुन लगा हुआ है, तो लहसुन और प्याज के लिए ये जो राख की खाद होती है तो इसका ज़रूर से आप यूज करें, चाहे आप टेरेस गार्डन में लगाए हों लहसुन प्याज या कहीं खेत में भी लगाए हों, तब भी इस लहसुन प्याज में ज़रूर से आप इस तरह से राख का खाद बना करके फर्टिलाइज़र के रूप में प्रयोग कर सकते हैं। और यहाँ पर देखिए टमाटर लगा हुआ है, तो टमाटर इस तरह से फ्लावरिंग कर रहा है और इसमें ढेर सारे टमाटर लगेंगे। और राख में आप जानते ही हैं कि नाइट्रोजन की मात्रा तो एकदम नहीं होती है, लेकिन कैल्शियम, पोटैशियम और सारे मिनरल्स रहते हैं इसमें मौजूद। तो इसलिए इसे ज़्यादातर हम फ्रूटिंग प्लांट में ही यूज करेंगे, चाहे वो फल हो, फूल हो या सब्जियों वाला पौधा है, जो भी फ्रूटिंग करने वाला है उसमें भी यूज कर सकते हैं। और प्लस पत्तेदार सब्जियों में भी थोड़ा सा हम यूज करेंगे, क्योंकि कभी-कभी आप देखते हैं कि मिट्टी में फंगस जैसे लग जाता है, हरा हरा काई की तरह लग जाता है, आप देखेंगे पाट की मिट्टी में। तो हम इसे थोड़ा सा पत्तेदार सब्जियों में भी यूज कर दिए हैं। और उधर चलते हैं, तो यहाँ पर देखिए लगा हुआ है मूली, जो कि कंद वाली फ़सल होती है। तो ये मूलियाँ लगी हुई हैं तो इनमें भी मैं राख का प्रयोग कर रही हूँ इस तरह से फर्टिलाइज़र के रूप में। और एक बात का ज़रूर से ध्यान दें दोस्तों, यदि आप मिट्टी में राख मिलाए हुए हैं, जब आप सब्ज़ी लगा रहे हैं या कोई भी पौधा जब लगा रहे हैं और उस समय मिट्टी में राख मिलाए हुए हैं तो दोबारा से आप राख का खाद के रूप में डेढ़ दो महीने बाद ही प्रयोग कीजिएगा। नहीं तो ये राख जो होती है फ्री की तो है, लेकिन यदि ज़्यादा मात्रा में यूज़ कर देंगे तो आपकी मिट्टी जो होगी वो ख़राब हो जाएगी और आपकी फ़सल अच्छी नहीं होगी, क्योंकि ये पीएच लेवल को बढ़ाती है राख। राख से बने हुए फर्टिलाइज़र का प्रयोग आप जो पौधे फ्लावरिंग फ्रूटिंग करते हैं दोस्तों, जो कि फल फूल सब्जियों वाले पौधे होते हैं, उन सब में आप ऐड कर सकते हैं और थोड़ी मात्रा में पत्तेदार सब्जियों में भी डाल सकते हैं कि फंगस वगैरह नहीं लगेगा आपके पत्तेदार सब्जियों में। लेकिन फ्लावरिंग फ्रूटिंग करने वाले पौधों पर आप डाल करके ज़रूर से देखिएगा, ट्राई करिएगा, बहुत ही बेहतर रिजल्ट मिलेगा आपको। क्योंकि यदि आप गाँव से बिलोंग करते होंगे तो देखते होंगे गाँव में पहले बहुत सारे लोग जो है कि राख का प्रयोग करते थे, बगिया में अपने खेतों में भी किया जाता था। तो जिससे कि पैदावार तो बहुत अधिक नहीं होती थी, लेकिन जो भी होता था वह शुद्ध होता था और शुद्ध खाते थे लोग। और पहले के लोगों के पास उतना पैसा नहीं था जो कि केमिकल युक्त खाद का प्रयोग करें खेतों में, तो यही सब राख वगैरह डाल करके वह अपनी खेती किया करते थे और शुद्ध पैदा करते थे और शुद्ध खाते थे, इसीलिए स्वस्थ रहते थे। लेकिन आज हम लोग केमिकल का प्रयोग कर रहे हैं, जिससे कि पैदावार तो अधिक है, लेकिन जो अनाज या सब्जियाँ हो रही हैं वो शुद्ध नहीं है। आप जानते ही होंगे कितनी शुद्धता है। तो मैं यही चाहती हूँ कि आप लोग कम से कम अनाज यदि ऑर्गेनिक नहीं खा सकते, सब्जियाँ तो हम ऑर्गेनिक उगा ही सकते हैं और भले थोड़ा सा मेहनत तो लगेगा, करना पड़ेगा आपको, लेकिन शुद्ध सब्जियाँ आप भी खा सकते हैं। तो इस तरह से राख का प्रयोग आप अपने बगिया में एक बार ज़रूर से करिएगा और करने के बाद क्या परिणाम मिला कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताइएगा। वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, हैप्पी गार्डन।